Hello everyone, welcome to OnlyIAS और स्वागत है आपका इस वीडियो में जहां हम बात करेंगे प्लेसेस इन न्यूज़ के बारे में। मेरा आपसे सवाल है कि आपको पता है कि रामसार कहाँ, क्या इस मैप पे आप मुझे बता सकते हैं कि मेकोंग रिवर कहाँ बहती है और क्या विवाद है, मेकोंग गंगा कोऑपरेशन क्या होती है? इन सभी चीज़ों को जानेंगे आज की वीडियो में। Welcome to OnlyIAS. चलिए शुरू करते हैं डिस्कशन। सबसे पहले न्यूज़ जो हमारे पास आई है वो है वर्ल्ड वेटलैंड डे की, यानी एक रामसार साइट है इंदौर में। इंदौर कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में सबसे क्लीनेस्ट सिटी में गिना जाता है इसको, स्वच्छ सर्वेक्षण रैंक लाती है। इस बार का वर्ल्ड वेटलैंड डे सेलिब्रेट किया गया कहाँ पर? तो सिरपुर लेक में। पहली चीज़ ये सिरपुर लेक कहाँ लोकेटेड है? तो वो इंदौर में। ये आपको याद रखना ज़रूरी है। इंडिया में जो वेटलैंड साइट है, जो नॉर्मली हमें पता होता था कि 75 हुआ करती थी, लेकिन बाद में और वेटलैंड साइट ऐड हुई और ये 80 तक पहुंच गई है 2024 में। तो वर्ल्ड वेटलैंड डे पहली बात कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है सेकेंड ऑफ फेब को। सेकेंड ऑफ फेब को वेटलैंड को प्रोटेक्ट करने के लिए भी ट्रीटी बनाई गई है, वो कौन सी है, क्या कन्वेंशन है, वो भी जानेंगे। लेकिन इससे पहले जो इस बार का वर्ल्ड वेटलैंड डे था, इसकी थीम क्या थी? वेटलैंड्स एंड ह्यूमन बीइंग। इसमें बात की गई थी कैसे वेटलैंड जो है बहुत इंपॉर्टेंट काम करते हैं किस चीज़ में, फ्लड प्रोटेक्शन में, और इवन आपके जो एनिमल और उसकी सेफ्टी में बड़ा रोल निभाते हैं। तो ये जो इस बार कहाँ हुआ था? सिरपुर में। लेक कहाँ पर है? अब जब हम बात करें वेटलैंड डे की, तो असल में मनाया जाता है और हमें पता है इसके लिए रामसार साइट्स का जिक्र किया जाता है। Ramsar convention was to protect the wetland. मेरा आपसे सवाल है रामसार कहाँ पर है? मैप पे ले जाओ, क्या आप मुझे बता सकते हैं रामसार कहाँ लो? तो असल में अपने आंसर्स आप मुझे पहले आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं आपको वीडियो के एंड तक बताऊंगा रामसार कहाँ सिचुएटेड है। इंडिया में कई रामसार साइट्स जो ऐड हुई है नई, उनकी भी लिस्ट आपको यहाँ दिख जाएगी। सिरपुर हो गया, सतकोसिया हो गया, नंदा लेक हो गई, रंगतिट्टू बर्ड सेंचुरी हो गया, वेल्लोडे हो गया, वेम्बकोपुर हो गया, गुल्फ ऑफ मन्नार, वेदाथंगल और कुत्थकुलम बर्ड सेंचुरी। ये जो बर्ड सेंचुरीज है, ये एक बार आपको, या ये जो जो आपकी साइट्स हैं, जो रामसार साइट्स हैं, इनको एक बार नज़र मारना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो पुरानी है उनमें से मेजरली कुछ आपको पहले से पता होंगी, ये नई आपकी नज़र से ना उतरे। सेवेंटी फाइव एटी याद करना मुश्किल है, बट एटलीस्ट अवेयर होना ज़रूरी है कि क्या क्या साइट से क्या क्या नाम है। सतकोशिया गॉर्ज कहाँ पर है, अब से सर, सरपुर वेटलैंड इंपॉर्टेंट हो गया, क्यों? क्योंकि एक तो यहाँ पर वेटलैंड डे मनाया गया और रामसार साइट्स को डिक्लेयर किया गया है, और साउथ में न्यूज़ बनती रहती है, तो वहाँ भी देखना ज़रूरी है। एक बार इस पर नज़र ज़रूर दौड़ा लीजिएगा। आगे बढ़ने से पहले आपके लिए इन्फॉर्मेशन कि अगर आप यूपीएससी की तैयारी करना चाहते हैं, पीसीएस की तैयारी करना चाहते हैं, तो ज़रूरी है कि आप रिवीजन में फोकस करें, केवल इन्फॉर्मेशन पे नहीं। और इसी बात को ध्यान में रखते हुए PW OnlyIAS अपनी ऑफलाइन क्लासेस आप सबके लिए लेके आया है, मुखर्जी नगर में, करोल बाग में, लखनऊ में और पटना में। यानी अगर आप उत्तर प्रदेश और बिहार से ये वीडियो देख रहे हैं तो आप लखनऊ या पटना में आकर हमारी ऑफलाइन क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां आपको मौका मिलेगा हिंदी के अलावा अंग्रेजी माध्यम में भी पढ़ने का। हिंदी अंग्रेजी दोनों माध्यम में उपलब्ध है ये। इस कोर्स के बारे में आपको डिटेल अगर चाहिए तो आप हमारे नंबर nine nine two zero six one three six one three पे कॉल करके डिटेल्स ले सकते हैं, जहां पूरा फोकस है क्वालिटी के ऊपर और आपकी प्रिपरेशन के ऊपर, किस तरह आप सबसे बेस्ट तरीके से चीज़ों को याद कर सकते हैं, रिवाइज कर सकते हैं और सीडीआर मॉडल का इस्तेमाल करते हैं उनकी प्रिपरेशन को टॉप से लेकर पिनाकल तक, सॉरी रूट से लेकर पिनाकल तक प्रिपेयर कराया जाता है। आप पूरी तरह तैयार होंगे और इस एग्जाम को बिल्कुल क्रैक करेंगे। तो do join it if you want to, numbers पर आप कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगली खबर के ऊपर आते हैं। ब्राजील में, ब्राजील में असल में एक शहर है रियो डी जेनेरियो और साओ पाउलो, दोनों जगह पर अभी एक पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी आ गई है। क्या पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी आ गई है? तो वहाँ पे डेंगू बहुत ज़्यादा फैल गया है, या डेंगू जिसे हम कहते हैं। डेंगू असल में इंडिया में अक्सर देखा जाता था, बहुत बड़े लेवल पर फैलता था। तो जो शहर है रियो डी जेनेरियो, ये रहा ब्राज़ील का, यहाँ के आसपास ही कुछ चीज़ें जो आपको याद होनी चाहिए। एक तो पहले यहाँ पर एक है ट्राइंगल, लिथियम ट्राइंगल। क्या कौन सा ट्राइंगल है? यहाँ पर सर्वाधिक लिथियम मिलता है। इंडिया ने अर्जेंटीना के साथ डील भी साइन की थी, ठीक है। बोलिविया, चिले में बहुत मात्रा में मिलता है ये। ब्राज़ील और अर्जेंटीना फुटबॉल की की कंट्रीज है, आप वहाँ से इसको रिलेट कर सकते हैं। चाइना ने पेरू के पास एक, एक नया पोर्ट बनाया है, बहुत बड़ा डीप सी वाटर पोर्ट बनाया है। तो यहाँ पर चाइना का प्रभुत्व साउथ अमेरिका में बढ़ता जा रहा है। ये इस न्यूज़ से सब लेना देना नहीं है, पर मैं आपको जानकारी के लिए बता दूँ, वहाँ एक पावर कॉम्पिटिशन स्टार्ट हो चुका है अमेरिका और यूएसए के बीच में। अब तक जो पूरा इलाका था ये एकदम से यूएसए के ही इन्फ्लुएंस जोन में आता था। पहली बार किसी कंट्री ने एंटर करके यहाँ प्रभाव क्षेत्र बनाने की कोशिश की, उस देश का नाम क्या है? चाइना। तो यहाँ साउथ अमेरिका की पॉलिटिक्स ऐसी चल रही है। आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि यहाँ पर लैंड लॉक्ड कंट्री कौन कौन सी इस रीजन में, जिनकी बाउंड्री किसी देश से लगती है लेकिन समुद्र से नहीं। तो आपको बोलिविया दिख रहा होगा, पैराग्वे दिख रहा होगा, ये ऐसी कंट्रीज है जो लैंड लॉक्ड है इस रीजन में, ठीक। अब मेरा आपसे सवाल है कि किस मच्छर के काटने से असल में डेंगू फैल रहा है? तो ये के मच्छरों से एडिस एजिप्टी मच्छर नॉर्मली कहाँ, एडिस ए मस्किटो, इससे ये तो आप लिए ये एक। अब अगला एक है इंडिया के बारे में और इंडिया के यूपीआई के बारे में। एक नई चीज़ जो सामने आई है वो है कि इंडिया ने इसका ग्लोबल तो फ्रांस में, फ्रांस के एफिल टावर पर जाकर इंडिया ने यूपीआई का लॉन्च किया। अब यूपीआई क्या है? यूनिफाइड पेमेंट जो हमारा सिस्टम है उसकी बात की जा रही है। तो यूपीआई में एक यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस है, इसकी खास बात क्या होती है? इसकी खास बात यह है कि आप किसी भी बैंक से किसी भी बैंक का जो पे, पेमेंट कर सकते हैं इस पोर्टल से जुड़ के। तो यूपीआई आपको प्रोवाइड करती है तो एक सहूलियत कहते हैं जिसे, वो दुनिया में आपको नॉर्मली अभी भी वर्ल्ड की जो डेवलप कंट्रीज है वहाँ भी सिस्टम ऐसा चल रहा है कि वो जाते हैं पहले बैंक में अपना चेक देंगे, फिर चेक निकल के आएगा, फिर कैश मिलेगा, इस तरह से। इंडिया में ये सिस्टम बहुत ज़्यादा ही जिसे देखा गया काफ़ी ओपन है, ट्रांसपेरेंट है और इसी को लेकर इंडिया ने ग्लोबली लॉन्च किया। तो इसके लिए जिसको चलाती है संस्था उसका नाम पता ही होगा आपको, National Payment Corporation of India NPCI।
नेशनल पेमेंट कॉर्पोरेशन लिमिटेड है या P national payment corporation of India है, मुझे ये बताइए। एनपीसीआई की फुल फॉर्म क्या होती है मुझे आप ये बताइए। What is the full form of NPCI? Is it National Payment Corporation of India और is it India National Payment Corporation Limited? और ये पार्टनर कर रही है फ्रांस की कंपनी के साथ, फ्रा, फ्रांस की जो ई कॉमर्स प्रॉक्सिमिटी प्रोवाइडर है लायरा, उसके साथ। तो याद रखिए लायरा जुड़ा हुआ है फ्रांस से और एनपीसीआई जुड़ा हुआ है यूपीआई से, ताकि यूपीआई का पेमेंट अब फ्रांस में भी शुरू हो जाएगा। और ये जो मल्टीपल बैंक है वो सिंगल मोबाइल एप्लीकेशन के थ्रू जो पेमेंट जिसे आप इंडिया में करते हैं उसे फ्रांस के लोगों के पास भी सुविधा होगी। और उम्मीद है कि ये ग्लोबली भी जाएगा और एक ग्लोबल रेवोल्यूशन बनेगा जहाँ मेक इन इंडिया को इतना ज़्यादा दुनिया भर हो पाएगा। इसके अलावा देखिए यूपीआई में, सिंगापुर में, भूटान में और नेपाल अब किया जाता है। तो आप ध्यान रखिए यूएई, सिंगापुर, भूटान, नेपाल और फ्रांस को आप याद रखिए। 2023 में सिंगापुर के पे नाउ के साथ एक एग्रीमेंट साइन किया गया था जिसमें दोनों देशों के लोग जो है वो क्रॉस बॉर्डर बॉर्डर ट्रांजैक्शंस कर सकते हैं, भारत और सिंगापुर के लोग। इसके लिए हमने जो क्रॉस बॉर्डर ट्रांजैक्शन है उसके लिए एनआईपीएल अल एतिहाद जो यूएई की है उसने भी एक एमओयू साइन किया था 2023 में। तो अगर आपसे पूछा जाए कौन कौन सी कंट्रीज हैं जहां ये ऑपरेटिव है तो यूएई, हमें देखिए नेपाल हमें पता रहेगा, ठीक है, लेकिन यूएई भी है, सिंगापुर भी है और अब तो फ्रांस में भी इसका यूनिवर्सल लॉन्च हो चुका है। तो ये सारी कंट्रीज यूपीआई का यूज़ करती है। अगला आर्टिकल बात करता है चार कंट्रीज के बारे में जो कहलाती है क्वाड। क्योंकि क्वाड के बारे में अभी एक बात कही थी कि क्वाड जो है वो होगा यूएस की इलेक्शंस के जो समिट है कुछ समय बाद होगी उसकी। लेकिन क्वाड की अगर हम बात करें तो क्वाड में चार देश हैं, USA, India, Japan, Australia. Quad क्यों रेलेवेंट है? क्वाड इसलिए रेलेवेंट है कि क्वाड का जो इलाका है वो केटर करता है किस रीजन को, इंडो पैसिफिक को। तो क्वाड की शुरुआत कैसे हुई, कैसे इस लेवल तक ये पहुंचा, जरा इसके बारे में जानते हैं। सबसे पहले क्वाड का जिक्र किसी ने किया था तो वो थे Japanese prime minister Shinzo Abe, जिनकी डेथ कुछ समय पहले ही हुई। तो क्वाड यानी क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग, ये एक फॉर्मल अलायंस नहीं, इनफॉर्मल स्ट्रेटेजिक ग्रुप है चार देशों का। कोई ये याद रखिए मिलिट्री अलायंस नहीं है ये, और इसीलिए इसको कभी कहीं आपको मिलिट्री अलायंस का ऑप्शन मारे तो उसको टिक नहीं करना है, बिल्कुल भी मिलिट्री अलायंस नहीं है। इसका ऑब्जेक्टिव है मैरीटाइम सिक्योरिटी को, क्लाइमेट चेंज को, और कोई भी ग्लोबल थ्रेट अगर आता है तो उससे कैसे दुनिया लड़ेगी इसके बारे में तैयार करना, उसके लिए दुनिया को सपोर्ट करना। और कहने के लिए तो चाइना के खिलाफ खड़ा है, लेकिन डायरेक्टली ओपनली उन्होंने ऐसा कुछ कहा नहीं। तो क्वाड की बात आती है शुरू में, शुरुआत होती होती है 2004 से ही, जब एक रिलीफ ऑपरेशन भी इंडिया, जापान, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया के जो सुनामी आया था, तब इन देशों ने मिलकर एक रेस्क्यू ऑपरेशन यहाँ रन किया था। लेकिन उसके बाद ये चलानी रेस्क्यू ऑपरेशन को जब जब सुनामी के बाद खत्म हुआ तो चीज़ें खत्म हो गई। 2006 में शिंजो आबे ने ऐसा कहा था कि यहाँ इस रीजन में जो लाइक माइंडेड कंट्रीज है, जो चाहती है सेफ्टी सिक्योरिटी इस रीजन का, उन्हें साथ आना चाहिए और म्यूचुअल इंटरेस्ट दिखाते हुए यहाँ पर साथ खड़े होना चाहिए। लेकिन 2006 में जब इन्होंने पुश किया था तो पहले ऑस्ट्रेलिया को डर लगता था कि कहीं चाइना को बुरा ना लग जाए। जापान भी, जापान तो हमेशा आतुर था ही, जापान की प्राइम मिनिस्टर शिंजो आबे, लेकिन जापान के कहने के बावजूद ऑस्ट्रेलिया पैर पीछे खींच रहा था। भारत भी उस समय में और ज़्यादा नॉन अलायंस सा था, थोड़ा सा स्ट्रेटजी को टार्मिंग हम आज भी प्रैक्टिस करते हैं, पर भारत खुल के उस टाइम में सामने नहीं आना चाहता था अगेंस्ट चाइना ऐसा कोई ग्रुप ज्वाइन करने को लेकर। लेकिन उसके बाद चीज़ें खराब होती चली गई और ये चीज़ें 2007 में इसकी फॉर्मल मीटिंग भी हुई, मालाबार मिलिट्री एक्सरसाइज भी हुआ। लेकिन उसके बाद इसे बताया शिंजो आबे ने एक तो पहले वहाँ से रिज़ाइन किया, उसके बाद धीरे धीरे ऑस्ट्रेलिया कहा कि भाई उन्हें चाइना का प्रेशर है उसका पार्ट नहीं बन सकते। 2008 तक चीज़ें खत्म हो जाती हैं और 2008 में असल में एक और चीज़ हुई थी, वो हुआ था फाइनेंशियल क्राइसिस ग्लोबली आता है, दुनिया में देशों के पास पैसे खत्म होने स्टार्ट हो जाते हैं। तो याद रखिए दो तीन चीज़ें। पहली, जब क्वाड शुरू हो रहा था तो इसमें रोल सुनामी का, मालाबार एक्सरसाइज जो हुई थी चाहे सारी कंट्री साथ आई थी, उसके बाद शिंजो आबे का जाना, फाइनेंशियल क्राइसिस, ऑस्ट्रेलिया का बैकआउट करना खत्म हो गया था। 2017 में दोबारा इसकी वर्किंग लेवल मीटिंग जापान ने ही प्रपोज करी। अगेन उसके बाद इसको फिर नया पुश मिला और ये ऑस्ट्रेलिया ने इसको बाद में ज्वाइन किया 2020 में you India US Japan Malabar naval exercise को, और इस क्वाड दोबारा खड़ा हुआ और अब क्वाड आगे बढ़ता ही जा रहा है। क्वाड का मकसद क्या है अभी इस रीजन में कोई भी थ्रेट अगर है इसको रोकना। तो क्वाड एक ग्रुपिंग की तरह काम करता है, इसका कोई एक डिसीजन मेकिंग बॉडी नहीं है, कोई सेक्रेटेरिएट नहीं है कि भाई इसी के जाएंगे, जैसे नेटो हो गया, यूएन हो गया, वोटिंग होती है, इस पर ऐसा कुछ नहीं है। या नॉर्मली समिट्स होती है हर साल और एक्सचेंज मिलिट्री ड्रिल्स होते हैं, तो कोई ऐसा फ्रेमवर्क नहीं है। तो ये कंट्रीज चाहे तो लूजली भी आपस में काम कर सकते हैं। जैसे हम देखें तो S C R I, supply chain resilience initiative, Quad की कंट्रीज मिलके इसको सपोर्ट कर, क्वाड बनाया हुआ ग्रुप हो या ना हो, क्वाड के बनाए हुए ऑर्गेनाइजेशन इस वजह से इंडिया को पुश करता है। तो ज़रूरी नहीं कि क्वाड में सभी मेंबर्स को एग्री करे तभी वो देश जो है इसके साथ जुड़ सकते हैं, आप नॉर्मली भी जुड़ सकते हैं क्योंकि क्वाड एक इनफॉर्मल ग्रुप है। और कहा यह जाता है कि इनका मेन उद्देश्य है इंडो पैसिफिक की सेफ्टी और सिक्योरिटी। इंडो पैसिफिक को सिक्योर करना इनका मेन उद्देश्य है और उसकी पूर्ति के लिए साथ आए हैं। और आपको दिख रहा है जो थ्रेट सबसे बड़ा बनेगा ये तो किसके लिए बनेगा, चाइना के लिए, क्योंकि चाइना यहाँ अपने पैर बढ़ा रहा है। जापान ऑस्ट्रेलिया साथ आते हैं, जापान के साथ ऑलरेडी ऑकस कर चुका है। ऑकस यानी ऑस्ट्रेलिया, यूएसए और यूके, इन तीनों ने ऑकस साइन किया था, जिसके तहत ऑस्ट्रेलिया को न्यूक्लियर सबमरीन्स, न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी वाली सबमरीन्स, स्ट्रॉन्ग सबमरीन्स प्रोवाइड की गई थी। ऑलरेडी इंडिया, जापान, ऑस्ट्रेलिया कई जगह कोलैबोरेट करते हैं, तो सीधा सीधा इस रीजन में, इंडो पैसिफिक में चाइना का जो चैलेंज है उसे काउंटर करने के लिए खड़ा होता है क्वाड। तो क्वाड की कहानी हमने जान ली। अब क्वाड को लेकर बात क्या हुई कि कहा यूएस इलेक्शंस के बाद ही असल में क्वाड के अगला डायलॉग होगा। तो बात क्या करते हैं क्वाड में, रूल्स बेस्ड ऑर्डर की दुनिया में एक नियम हो, नियमावली के हिसाब से संसार चले, फ्रीडम ऑफ नेविगेशन होना चाहिए, free open prosperous Indo Pacific region की बात की गई है। तो इसका पहला फॉर्मल समिट 2021 में हुआ था, मॉडल फॉर द वर्ल्ड से बताया गया था। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं नदी के बारे में, मेकोंग रिवर।
एक डैम को लेकर लाओस में बहुत तबाही मच रही है, क्योंकि लगातार डैम बन रहे हैं। तो एक डैम जिसकी हम बात कर रहे हैं वो डैम कहाँ बन रहा है? लाओस। तो वो डैम की साइट है कहाँ? तो लुआंग प्रबांग, लुआंग प्रबांग डैम बनेगा लुआंग प्रबांग जगह पर। कहाँ पर है? तो ये लाओस में है। तो ज़रा देखिए लाओस पहले सिचुएटेड कहाँ है, ये रहा लाओस, ठीक है। मेकोंग रिवर चाइना से चलती है, तो आपको दिख रहा होगा ये Myanmar, Laos, Thailand, Cambodia, Vietnam तक जाते हैं, यहाँ समुद्र में इस तरह से मिलती है। अब देखिए दिक्कत ये है कि इस पर बहुत सारे डैम बनाए जा रहे हैं और जो भी देश जहाँ से रिवर बनती है, मान लो China is an upstream river. Upstream क्यों है ये? क्योंकि यहीं से रिवर निकलती है और यहाँ से फिर नीचे की ओर जाती है, तो ये सारी कंट्रीज डाउन स्ट्रीम कहलाएंगी। डाउन रिपेरियन कंट्री, रिपेरियन या स्ट्रीम कंट्री करते हैं। अपर रिपेरियन कंट्री कौन सी है सबसे ज़्यादा? चाइना, और बाकी सारी कंट्री लोअर रिपेरियन कंट्रीज हैं। तो अगर कंबोडिया को देखो, वियतनाम को देखो, तो ऊपर अगर बहुत सारे डैम्स बन जाते हैं तो इन देशों का पानी जो है वो सारा रोक लेंगे, नीचे वाले देश के पास पानी ही नहीं मिलेगा। तो इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो वाटर का फ्लो है उसे किसी ट्रीटी के थ्रू मेंटेन किया जाए। लेकिन चाइना किसी भी कंट्री के साथ कोई वाटर ट्रीटी करने को तैयार नहीं रहता, चाहे मेकोंग की बात करें, चाहे ब्रह्मपुत्र की बात करें, चाहे आप किसी भी रिवर की बात कर लें। तो मेकोंग को लेकर अभी दिक्कत यह है कि एक जो डैम बनने वाला है कहाँ पर, प्रबांग डैम, लुआंग प्रबांग डैम, वो लाओस में बनेगा, तो उसको लेकर विवाद है लाओस में खुद कि भाई ये जो डैम बनेगा ये रहा लुआंग प्रबांग, ये डैम बनने के बाद वहाँ बहुत सारी फैमिलीज को वहाँ से डिस्प्लेस किया जाएगा। अब दिक्कत ये जो मूल्य जो आपको लाओस और कंबोडिया दिख रही है, इन दोनों देशों के ऊपर इनडायरेक्टली किसी देश ने प्रभुत्व बना रखा है तो चाइना, वही इनका लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है, मोस्टली वही यहाँ पर चीज़ों को पुश करता है। पानी को लेकर वियतनाम, कंबोडिया ऑलरेडी सताए हुए हैं, उनको लगता है कि भाई पानी और कम हो जाएगा अगर मेकोंग पे काम नहीं करेगा चाइना। तो देखिए मेकोंग का जो डेल्टा है वो बहुत बड़ा डेल्टा है, आपको दिख रहा है मेकोंग रिवर डेल्टा इसे कहते हैं। तो कौन कौन से देश इसमें है? China, Myanmar, Thailand, Cambodia, Laos और वियतनाम इसके पार्ट है। अब सवाल ये कि ये जो डेल्टा है, ये जो ये जो रिवर का इसे कहते हैं थाईलैंड, ये जो आपकी मेकोंग रिवर है, इसका पूरा जो आप बेसिन देखो, ये बेसिन कई देशों में फैला हुआ है और इन देशों में समस्या वाटर की रहने वाली है। चाइना के साथ ट्रीटी करने के लिए चाइना तैयार नहीं है। तो ये एक तरीका है जहां इंडिया इन देशों के साथ मिलकर अपने खुद के जो हमारा ये ना दिख रही है आपको ब्रह्मपुत्र भी दिख रही है आते हुए, ये रही, ये रही ब्रह्मपुत्र। तो इसी तरह इंडियन के साथ मिलकर गंगा मेकोंग कोऑपरेशन के ऊपर बात करता है कि हम साथ साथ कोलेबरेट कर पाए चीज़ों पर, लेकिन चाइना बिल्कुल पीछे हट के रहता है। तो यहाँ मेकोंग रिवर किन किन देशों से बहती है, मेकोंग रिवर के ऊपर जो वाटर प्रेशर बढ़ रहा है उन एरियाज, उन देशों के ऊपर जनसंख्या का ग्रोथ है लेकिन पानी वहाँ कम पहुँच रहा है, उनके लिए सरदर्द की वजह है। तो मेकोंग गंगा कोऑपरेशन में कौन कौन से देश आते हैं पहले ये बताइए। तो आपको दिख रहा होगा इसमें इंडिया है। मुझे बताइए मेकोंग गंगा कोऑपरेशन की इस तस्वीर को देखकर आपको कौन कौन सी कंट्रीज के मैप आपको याद आ रहे हैं, क्या क्या लग रहा है, कौन कौन सी कंट्रीज है मुझे बताइए जरा, कौन कौन से देश होंगे इसमें मेकोंग कंट्रीज में? India, तो आपको दिख रहा है। बाकी कौन से देश है? ये कौन सा देश है? म्यांमार है या ये म्यांमार है या थाईलैंड है, कौन सा देश है? आप फ्लैग को जरा पहचानिए, आपको क्या लगता है? देखिए इन शॉर्ट में बताऊं तो मेकोंग में India plus five ASEAN countries है। पांच आसियान कंट्रीज कौन कौन सी हैं? देखिए जनरली इन देशों के साथ इंडिया बहुत अच्छे संबंध बनाना हमेशा चाहता है। C L M V, C L M V मतलब कंबोडिया, लाओस, म्यांमार, वियतनाम और लास्ट में T, Thailand. C L M V T countries, पांच कंट्रीज है। इनके साथ इंडिया लगातार कोऑपरेशन पे, टूरिज्म पर, कल्चर पे, एजुकेशन पे पुश करता है और ये देश भी चाइना के साथ सताए हुए। तो इंडिया चाहता है कि India plus C L M V T के साथ मिलकर और कोलेबरेट करे और कोऑपरेशन, टूरिज्म, इन सब पे बढ़ावा दे। जैसे और भी रिवर के आसपास जैसे बिम्स्टेक हो गया, तो इस तरह की चीज़ें चलती रहती हैं। लेकिन इंडिया ने इसको थोड़ा कम फोकस किया था पहले, अचानक इस पर और पुश आना स्टार्ट हो गया है। 2023 में ही बैंकॉक में कॉन्फ्रेंस हुई थी, 24 के में भी होगी। तो twelve Mekong cooperation, Mekong Ganga cooperation हुआ था। कौन कौन से देश है? India plus C L M V T. क्या है मेकोंग? एक रिवर का नाम है। जो विवाद है उसको पानी पे डैम को लेकर चाइना ने ऑलरेडी बहुत सारे डैम्स बनाए हुए। इस तस्वीर में आप देख ही सकते हैं ऊपर कितने सारे डैम्स हैं, यहाँ देखिए। तो बहुत सारे यहाँ पर ऑपरेशनल डैम्स हैं, प्लान डैम्स भी हैं। तो ऑपरेशनल डैम्स ऑलरेडी बहुत ज़्यादा है, रिवर को बहुत ज़्यादा कंट्रोल करता है चाइना, जो बाकी देशों के लिए एक दिक्कत का सबब, जो बाकी देशों के लिए दिक्कत का सबब है। ये हो गई डैम की कहानी और मेकोंग की कहानी। आई होप आपको मेकोंग और डैम के बारे में क्लैरिटी मिल गई हो। मेकोंग का कोऑपरेशन की बात हो गई, कौन कौन से देश इसके पार्ट हैं, India plus C L M T. अब मेकोंग रिवर की बात यह है कि लैंडलॉक लेओस के लिए दिक्कत बहुत ज़्यादा है और जो लुआंग प्रबांग है ये यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, तो यहाँ से जब लोगों को हटाया जाएगा तो काफ़ी दिक्कतें यहाँ पे बढ़ जाएंगी। ये एक ऐसा मल्टी बिलियन डॉलर का डैम है जिससे इस सिटी का यूनेस्को स्टेटस छिन सकता है, इस सिटी को बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो फिर से एक बार आइए, कहाँ पर? लुआंग प्रबांग पर, यानी वो जगह जहाँ डैम बन रहा है, जो यूनेस्को हेरिटेज साइट है। यहाँ से डिस्प्लेसमेंट होगा तो बहुत नुकसान इस शहर की जो हेरिटेज है उसको हो सकता है, इसलिए विवाद बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है। लेकिन क्योंकि बिलियन डॉलर्स में लगे पड़े हैं तो कोई इसको हटने को तैयार नहीं है और ये एक बहुत प्रॉब्लमेटिक चीज़ हो सकती है। ऑलरेडी यहाँ के जीवन शैली के लिए बहुत महत्वपूर्ण है ये इलाका। तो इसके पास ऑलरेडी ना बीचेस है लाओस के पास, ना माउंटेन्स है जिस तरह से बाकी देशों के पास है। तो इस तरह थोड़ा सा ये सताई रहती है कंट्री, इसलिए इसको पुश करना लोगों को एज अ टूरिस्ट स्पॉट बहुत ज़रूरी था। लेकिन वहाँ इतना बड़ा डैम बनाना, लोगों को डिस्प्लेस करना काफ़ी दिक्कत खड़ी कर सकता है। विवाद यहाँ पर एक अलग ये भी है। तो आपको पता ही है मेकोंग के ऊपर कई सारे डैम्स हैं, हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है और कंस्ट्रक्शन बढ़ता ही जा रहा है, जिसका आप देख सकते हैं डेल्टा मेकोंग का कहाँ बनता है, क्या इसका फ्लो है। और इसके अलावा एक देश और है, इसके बारे में जानेंगे, मेडागास्कर। मेडागास्कर में एक जाइंट टॉर्टोइज 600 साल बाद दोबारा खड़े होते दिखे, जिन्हें लग गया था ये बिल्कुल दुनिया से ख़त्म हो चुके हैं। ये बहुत ही विशाल काय टॉर्टोइज है जो फिर से खड़े हुए हैं। हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि आपको ये पता होना चाहिए कि पहले मेडागास्कर कहाँ पर है। अगर आप वर्ल्ड मैप पे देखो तो ये जो टुकड़ा टूटा हुआ सा दिख रहा है इसे कहते हैं मेडागास्कर। यहाँ से इंपॉर्टेंट शिपिंग रूट्स भी पास होते हैं। ये है केप ऑफ गुड होप नीचे वाला हिस्सा, अभी जब यहाँ पर विवाद हो रहा था रेड सी के पास, यमन में जो हौती रिबल्स थे वो फायरिंग कर रहे थे लोग, कुछ देशों ने दोबारा एक पुराना जो रूट था केप ऑफ गुड होप वाला, ये लेना स्टार्ट कर दिया था। तो मेडागास्कर एक बहुत इंपॉर्टेंट लोकेशन पर स्थित है ट्रेडिंग ऑयल रूट्स के भी, और यहाँ से आप ऊपर भी आकर इस रीजन को कंट्रोल कर सकते हैं। तो ओशन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाता है मेडागास्कर, इसलिए मेडागास्कर का नाम आपको याद रखना चाहिए। इसके ऊपर फेमस एक कार्टून मूवी भी बनी थी, वहाँ से भी आप इसको याद रख सकते हैं। इंडिया की बहुत आउटरीच है मेडागास्कर में, मोजाम्बिक में भी। इंडिया तो मोजाम्बिक से दाल भी इंपोर्ट करता है, वहाँ दाल रोकी जाती है भारत के मार्केट के लिए, भारत बाद में उसे खरीदता है वहाँ से। ये बात हो गई। और इसके बाद एक देश बचा म्यांमार, जहाँ एक सिविल वॉर हो रहा है। तो म्यांमार पे सिविल वॉर लगातार बढ़ता ही जा रहा है। अब यहाँ दिक्कत क्या है कि वहाँ पर जो अराकन आर्मी है उसने एक पलेटवा का रीजन है चिन स्टेट का, वो कब्जा कर लिया। अब ये जो रीजन चिन स्टेट का है बिल्कुल इंडिया और बांग्लादेश के बॉर्डर पे मिलता है। हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, पहले थोड़ा समझना कि म्यांमार में कहानी क्या है। देखिए ये वो रीजन है पलेटवा। पलेटवा के साथ खास बात यह है कि देखिए इंडिया एक बड़ा प्रोजेक्ट कर रहा था जिसे कहते थे कालादान मल्टी मोडाल प्रोजेक्ट। तो कालादान प्रोजेक्ट की बात यह है, कालादान एक, कालादान असल में एक रिवर का नाम है। तो कहानी ये है कि देखिए कलकत्ता का जो पोर्ट है इसकी स्थिति बहुत ख़राब है, यहाँ पर जो घाट है बहुत ज़्यादा, इसलिए शिप्स बड़े लग नहीं सकते। तो इंडिया ने प्लान किया था कि शिप्स पहले हुगली रिवर से जाएंगे, फिर बे ऑफ बंगाल में घुसेंगे, 590 किलोमीटर क्रॉस करते सितवे पोर्ट पे पहुंचेंगे, सितवे पोर्ट से होते हुए फिर वो कालादान रिवर में जाएंगे, यहाँ से पलटवा में पहुंचेंगे, फिर वहाँ से वो हाईवे पकड़ के बिल्कुल ऐजवाल पहुंच सकते हैं। इससे बहुत सारा समय बचेगा। आमतौर पे आपको कलकत्ता से ऐजवाल जाने के लिए रूट लेना पड़ता था जो बहुत बड़ा रूट था। तो इतने बड़े रूट को शॉर्ट करने के लिए इंडिया ने नया नया रूट प्लान किया था। तो इसे कहते हैं Kaladan multi modal transit transport project, जिसमें आप रिवर, समंदर और रोड का सहारा भी लेंगे। तो और रिवर में कालादान है, हुगली है, आपको सी रूट है, फिर रोड की बात है। लेकिन दिक्कत ये कि प्रोजेक्ट काफ़ी समय से अटका पड़ा है। अब दिक्कत ये जहाँ से चीज़ें गुजरती हैं, ये जो रीजन है म्यांमार का, ये रखाइन प्रोविंस है। अब रखाइन प्रोविंस जो है, रखाइन प्रोविंस के ऊपर यहाँ पर कब्जा किसका हो चुका है, यहाँ पर विवाद की वजह यह है अराकन आर्मी का। तो अराकन आर्मी यहाँ ऑपरेट किया करती थी। अराकन आर्मी वही आर्मी है या वही ग्रुप है रिबल्स का जो रोहिंग्यास के लिए खड़ा हुआ था। तो राखाइन स्टेट को पहले अराकन कहते थे, यहाँ पर एक ग्रुप खड़ा हुआ। ये जो पूरा इलाका है ना, ये असल में ये पूरा रीजन ही जो है, ये एक स्टेट है, इसका नाम है राखाइन स्टेट। अब राखाइन स्टेट में रोहिंग्यास का विवाद हुआ था, तो यहाँ पर अराकन आर्मी नाम की एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसने युद्ध छेड़ दिया वहाँ की आर्मी के खिलाफ और उसने इस इलाके पे कब्जा एक तरह से कर लिया है। अब भारत की जो इन्वेस्टमेंट है, सितवे पोर्ट की बात हो गई, कालादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट हो गया, इंडिया का बॉर्डर लगता है वहाँ म्यांमार के साथ, बांग्लादेश के साथ, तो भारत के लिए दिक्कत की बात आ सकती है कि यहाँ पर बाद में और समस्याएं खड़ी हो सकती है। इसलिए इसे कंट्रोल करना बहुत इंपॉर्टेंट है। लगातार कोशिश कर रहा है कि कैसे इसे कंट्रोल किया जाए और क्या तरीके हो सकते हैं इसको समझने के लिए। हमारे काम की चीज़ क्या है कि कालादान मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट क्या है ये समझना। कालादान रिवर, कालादान एक रिवर का नाम है। पहले कलकत्ता से आप ऐजवाल को जोड़ने के लिए इस रूट की बात कर रहे थे।
जो म्यांमार का प्रोविंस इसके पास लगता था वो था रखाइन, और वहाँ पर अब किसका कब्जा आ चुका है, वहाँ कब्जा आ चुका है अराकन आर्मी का। और ये ग्रुप्स जो हैं काफ़ी ज़्यादा हिंसक है, तो इसलिए इंडिया के लिए सिक्योरिटी है, लोगों के लिए भी इंडिया के बॉर्डर क्रॉस करके अगर इंडिया की तरफ आते हैं तो हिंसा फैल सकती है। और दूसरा इंडिया का जो एसेट है, इंडिया की जो इन्वेस्टमेंट है उसके ऊपर। एक और चीज़ जो न्यूज़ में थी वो थी इंडिया और म्यांमार का फ्री बॉर्डर रिजीम। यहाँ पर आप 16 किलोमीटर तक बॉर्डर के दोनों तरफ आ जा सकते थे, जिसको दिया किया क्योंकि मणिपुर के आसपास जो हिंसा हुई और नॉर्थ ईस्ट पे देखा जा रहा था लगातार जो बाकी स्टेट से कुछ लोग या जो बाकी म्यांमार के कुछ लोग एंटर कर जाते थे या उनकी वजह से हिंसा और फैलती थी, इसलिए यहाँ पर फ्री मूवमेंट रिजीम को बंद करने की बात की गई है। फ्री मूवमेंट रिजीम किसके किसके बीच थी? इंडिया और म्यांमार के बीच में, जिसके तहत आप 16 किलोमीटर बॉर्डर के दोनों आर पार जा सकते थे। एक पास आपको पास बनाना होता था, पासपोर्ट नहीं लगता था, वीज़ा नहीं लगता था। तो अब वो बंद होने वाला है और यहाँ पर पूरी फेंसिंग होगी बॉर्डर पर, ताकि कोई बिना परमिट के आगे आ जा ना सके। तो कहाँ कहाँ फ्री एमपी है, इंडिया म्यांमार, क्या मुद्दा है ये आपने जान लिया। तो म्यांमार का सिक्योरिटी थ्रेट, म्यांमार में क्या दिक्कतें हैं ये आपको पता लग गई। और आई होप ये सेशन आपके लिए अच्छा रहा हो। इसमें जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं कि इंडिया का म्यांमार के साथ कौन से बॉर्डरिंग स्टेट्स हैं, फ्री मूवमेंट रिजीम क्या होती है, रखाइन प्रोविंस कहाँ पर है, क्यों इंडिया के लिए रखाइन इंपॉर्टेंट है, जो मल्टी मॉडल प्रोजेक्ट है वो किस रिवर के ऊपर बन रहे हैं, ये सारी चीज़ें समझनी, ऐसे डॉक्यूमेंट्स चाहते हैं तो आप हमारे channel PW OnlyIAS official को ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम पर और इन सारी पीडीएफ्स का यूज़ कर सकते हैं। इस वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद। Keep on watching OnlyIAS and have a nice day.